रूस और ukraine के बीच जंग जारी है। युद्ध को 50 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। बीच में ऐसी स्थितियां बन रही थी कि युद्ध पर विराम लग सकता है, लेकिन फिलहाल इसके संकेत नहीं आ रहे हैं। रूस अपने जीत पर अड़ा है तो वहीं ukraine भी डटकर खड़ा है। ukraine को तबाह करने के लिए रूस vacuum bomb, ballistic missile, Iskander missile जैसे खतरनाक हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है। वहीं ukraine भी बरकतार मिसाइल और जेवलिन मिसाइल जैसे खतरनाक हथियारों का इस्तेमाल करके रूस को कड़ी टक्कर दे रहा है। हालांकि इस युद्ध से दोनों ही देशों के जान माल को नुकसान हो रहा है। इस बीच खबर आ रही है कि ukraine ने रूस के खिलाफ एक और बेहद खतरनाक मिसाइल का इस्तेमाल किया है। ukraine ने दावा किया है कि इस मिसाइल से हमला करके उसने रूस के लड़ाकू युद्धपोत को काले सागर में डुबे दिए हैं। इस मिसाइल का नाम है Neptune cruise missile. तो जानते हैं Neptune cruise missile कितना खतरनाक है और ये क्या क्या काम कर सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Neptune cruise missile एक बेहद ही खतरनाक मिसाइल है। इस मिसाइल का निर्माण सरफेस वारशिप और ट्रांसपोर्ट वेसल को टक्कर देने के लिए किया गया था। ये कहीं पर भी वार करने के लिए सक्षम है। इस मिसाइल का वजन यानी वेट करीब 870 किलोग्राम है, जिसमें से 150 किलोग्राम विस्फोटक को लेकर ये उड़ सकता है। इस मिसाइल की लंबाई 16 फीट है और इसकी मारक क्षमता यानी रेंज 300 किलोमीटर तक है। इस मिसाइल के जरिए ज़मीन, हवा और पानी में कहीं पर भी निशाना लगाया जा सकता है। ukraine की नौसेना को पिछले साल यानी 2021 मार्च में 300 किलोमीटर रेंज की मारक क्षमता वाली नेपच्यून मिसाइल की पहली खेप डिलीवरी हुई थी। नेपच्यून मिसाइल का design Soviet KH-35 antiship missile पर आधारित है, जिसकी रेंज और टेक्निक में काफ़ी हद तक सुधार किया गया है। इस मिसाइल को पहली बार ukraine की राजधानी कीव में हथियार और सुरक्षा 2015 प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया गया था। इस मिसाइल का पहला परीक्षण 22 मार्च 2016 को किया गया था। ukraine के national security and defence council के मुताबिक 30 जनवरी 2018 को Neptune cruise missile का सफल परीक्षण हुआ था। 17 अगस्त 2018 को इस मिसाइल ने सफलतापूर्वक 100 किलोमीटर टारगेट रेंज को साउथ उड़ीसा में पूरा किया था। 6 अप्रैल 2019 को दोबारा इस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया था। ये मिसाइल किसी भी ठिकाने को तबाह करने में सक्षम है। ukraine का दावा है कि इस मिसाइल के जरिए उसने रूस के जंगी जहाज को तबाह किया है। I hope आपको Neptune cruise missile के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।